हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम 2024 में होने वाले Cbse Board Examinations के लिए क्लास टेंथ स्टूडेंट्स के लिए Social Science के कंप्लीट सिलेबस को समझेंगे, यानी कि हिस्ट्री, Civics, Geography और Economics, इन चारों ही सब्जेक्ट के क्या-क्या सिलेबस है, क्या-क्या आप लोग को पढ़ना है, इनफैक्ट कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चंस आएगा। जैसे हिस्ट्री में the rise of nationalism in Europe है, द नेशनलिज्म इन इंडिया है, इनमें से कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे, तो पूरा कंप्लीट आप लोग को जो ब्लूप्रिंट है ना वो भी बता दूंगा, ठीक है। तो इससे आपको एग्जामिनेशंस की तैयारी करने में ज़्यादा इजी पड़ेगा। आपका जिस भी चैप्टर से ज़्यादा मार्क्स का क्वेश्चन आएगा उसकी आप स्टडी करोगे पहले, ठीक है, और उसको अच्छे से ध्यान से और ज़्यादा पढ़ सकते हो। तो चलो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले क्लास टेंथ का यहाँ पे जो भी हिस्ट्री का जो सिलेबस है उसको बताता हूँ। एक चीज़ और आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अ, अगर आप लोग को हिस्ट्री अच्छे से स्टडी करनी है, समझनी है चैप्टर्स को, तो आप कैसे समझ सकते हो, Social Science कंप्लीट आप कैसे समझ सकते हो, इसका उपाय बता रहा हूँ। क्योंकि अगर आप हिस्ट्री, Civics या फिर Economics की अगर हम बात करें तो एनसीईआरटी बुक, जैसे हिस्ट्री का ये बात कर लो, एक एग्जांपल बता रहा हूँ। यहाँ पे एक थोड़ा सा आप एग्जांपल देख लो, कंपैरिजन देख लो कि एनसीईआरटी बुक ये है और ये हमने एक नोट्स बनाई हुई है, तो दोनों में कितना ज़्यादा डिफरेंसेस है। बहुत सारे एनसीईआरटी बुक्स, एनसीईआरटी बुक्स में बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं इंग्लिश के जिसको समझने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। वहीं जो हमने नोट्स बनाई हुई है उसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स है उसको हमने हिंदी में भी लिख दिया, उसका मीनिंग भी लिख दिया इंग्लिश में, जिससे कि आपको वो समझने में बहुत ज़्यादा ईजी पड़ेगा। तो कंपैरिजन आप देख सकते हो कि दोनों एनसीईआरटी के बुक में और हमारे बनाए हुए नोट्स में कितना ज़्यादा डिफरेंसेस है। तो इसको अगर लेना होगा तो डिस्क्रिप्शन पे मेरे ऐप का लिंक दिया हुआ होगा, उसको इंस्टॉल कर लेना। हिस्ट्री का कंप्लीट चैप्टर का आपको नोट्स मिल जाएगा। और इसी तरह से आगे और भी हिस्ट्री और साइंस के भी जितने चैप्टर्स के नोट्स हैं वो भी हम धीरे-धीरे Upload कर रहे हैं, तो आप लोग को वो मिलते जाएगा, ठीक है। यहाँ से स्टडी करो, बहुत ही अच्छा मार्क्स आप लोग का आएगा और जो कॉन्सेप्ट है ना वो भी सही से क्लियर हो जाएगा। ओके, चलो अब यहाँ पे मैं आप लोग को जो भी इसका सिलेबस है वो एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले अब यहाँ पे हिस्ट्री का chapter one, the rise of nationalism in Europe, ये वाला जो चैप्टर है आप लोग को पढ़ना है। और कितने नंबर के क्वेश्चंस आएंगे तो छः मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। और नोट डाउन करते जाना ये भी कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में आएंगे। दूसरा है नेशनलिज्म इन इंडिया, ये सेकेंड चैप्टर है और इससे बोर्ड एग्जामिनेशन में आपके सबसे ज़्यादा एट एट मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, मतलब एट मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। इसमें आपके दो नंबर के मैप भी आएंगे। अब मैप वाली वीडियो देखनी होगी तो ये भी हमने ऑलरेडी बना रखी है, डिस्क्रिप्शन पे उसका भी लिंक हमने दे दिया है, ठीक है। एक बार देख लेना कि हिस्ट्री का मैप से आपके कौन से क्वेश्चंस बोर्ड एग्जाम 2024 में आएंगे। हालांकि वो 23 के लिए बनाया हुआ था, लेकिन 24 में भी सेम वही है।
अभी देखो the making of a global world, ये जो चैप्टर है ना ये आपको पूरा नहीं पढ़ना है। अब हो सकता है कि आपके स्कूल में पूरा पढ़ाया जा रहा हो, ठीक है, लेकिन बोर्ड एग्जामिनेशन में सिर्फ एक ही मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, मतलब कि वो भी एमसीक्यू में आएगा। अब सिर्फ एक मार्क्स के लिए आपको कितना तक पढ़ना है ये भी आपको यहाँ पे मैं दिखा दे रहा हूँ। आप लोग को पढ़ना है the pre modern world to conquest disease and trade, ये एक लास्ट टॉपिक है, यहीं तक आपको पढ़ना है, पूरा नहीं पढ़ना है, ठीक है। सिर्फ एक मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और मैंने जैसे कहा कि वो भी आपका एमसीक्यू में आएगा, चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा तो आपको कोई भी एक टिक करना होगा। तो आप इस चैप्टर को नहीं भी पढ़ोगे ना तो एक मार्क्स आपका हो जाएगा, क्योंकि एक एक मार्क्स वाले जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं आप लोग दे दूंगा, वो कर लोगे एमसीक्यू का, तो आपका ये चैप्टर हो जाएगा, इसमें आपका कोई दिक्कत ही नहीं आएगा the making of a global world में, ठीक है। इसी तरह से, अ, आपका जो अगला फिर चैप्टर है the age of industrialisation, यहाँ पे आप देख सकते हो the age of industrialisation, यहाँ से आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में एक भी नंबर का क्वेश्चन नहीं आएगा, मतलब आपको पढ़ना ही नहीं है। अब हो सकता है कि आपके स्कूल में पढ़ाया जा रहा होगा, ठीक है, हो सकता है आपके स्कूल में पढ़ाया जाए, बट बोर्ड एग्जामिनेशन में यहाँ से क्वेश्चंस बिल्कुल भी आपके नहीं आने वाला, एक भी नहीं आने वाला है, ठीक है। सीबीएसई ने खुद ये सिलेबस दिया हुआ है, आपके स्कूल में पढ़ाया जाएगा, देख लेना, हो सकता है ये दोनों चैप्टर पढ़ाया जाए, the age of industrialisation में भी ना पढ़ाया जाए, but the making of a global world पढ़ाया जाएगा। तो इसी वजह से आपको सिलेबस देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है, भले ही आपके स्कूल वाले बताए या नहीं बताए, आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आपको मैं जितने भी सब्जेक्ट हमारे निकले हुए सभी सब्जेक्ट के सिलेबस को बताऊंगा। मैथमेटिक्स का, हिंदी का, इंग्लिश का ऑलरेडी हमने बना रखा है, अगर आपको किसी का भी देखना होगा तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, उसको भी एक बार जाके ज़रूर देख लेना कि आपकी क्या-क्या सिलेबस है मैथमेटिक्स में, साइंस में, या फिर इंग्लिश में, हिंदी में, ठीक है। साइंस वाले भी नहीं बनाई हुई है, साइंस वाला भी आपको मिल जाएगा, बहुत ही जल्दी हम बना देंगे, ठीक है। फिर इसके बाद print culture and the modern world, यहाँ से भी बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, आठ मार्क्स का, और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है आप लोग के लिए, तो इसको भी अच्छे से रीड कर लेना, ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। तो इस तरह से आप यहाँ पे देखोगे कि ट्वेंटी थ्री मार्क्स का आपका सिर्फ हिस्ट्री से क्वेश्चन आएगा, जिसमें से, अ, इसमें दो आपका प्लस मैप भी रहेगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलो अब आगे यहाँ पे Geography से देख लो। अभी देखो Geography से आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में टोटल ट्वेंटी टू मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। अब इसमें भी देखना ब्लू प्रिंट पूरा दे दिया है। जैसे पहला आपका जो चैप्टर है रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, तो इससे आपके बोर्ड एग्जाम में चार नंबर के क्वेश्चन आएंगे। दूसरा है forest and wild life resources, तो इससे आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में सिर्फ दो मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। थर्ड आपका है वाटर रिसोर्सेज, तो इसमें से बोर्ड एग्जाम में चार मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। थर्ड आप, फोर्थ चैप्टर आपको पढ़ना है एग्रीकल्चर, तो एग्रीकल्चर से आपके बोर्ड एग्जाम में फाइव नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो अभी तक मैं आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा हो गया, एग्रीकल्चर, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज, जो कि इसमें से आपके बोर्ड एग्जाम में थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और हाई चांसेज है इसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन रहेगा।
नेक्स्ट है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, तो इससे भी बोर्ड एग्जाम में थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। अगला है चैप्टर सेवन आप लोगों को पढ़ना है, life lines of national economy. अब देखो इसके लिए भी ना आपको पूरा पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको पढ़ना है रोडवेज टू रेलवेज, बस यही वाला आप लोगों को पढ़ना है। यहाँ पे देख दे भी दिया है to be evaluated in the board examinations roadways to railways, मतलब इससे भी बोर्ड एग्जाम में केवल एक ही क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है, मतलब वो भी एमसीक्यू में आएगा जैसे हमने हिस्ट्री में देखा था। और ये सिर्फ आप लोग का ये जो from the pipelines of tourism as trade है, तो ये आप लोगों को पढ़ना ही नहीं है, सिर्फ प्रोजेक्ट के लिए है। तो हो सकता है आपके स्कूल में ये सारे चैप्टर पढ़ाए हों, लेकिन बोर्ड एग्जामिनेशंस में केवल छः यहाँ पे आपको चैप्टर्स पढ़ने हैं। और ये जो चैप्टर सेवन है तो ये इससे तो बोर्ड एग्जामिनेशन में एक ही नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, तो नहीं पढ़ोगे तो चलो क्या, इसका एमसीक्यू करके जाओगे आपका हो जाएगा तैयारी, पढ़ना होगा तो पढ़ भी सकते हो, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, आई के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो एक चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिला होगा कि हिस्ट्री से आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में केवल तीन चैप्टर आ रहे हैं, the rise of nationalism in Europe, nationalism in India और print culture and the modern world. इन दोनों को तो खैर मैं गिनूंगा ही नहीं क्योंकि इसमें से एक ही मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। बाकी स्कूल में पढ़ना हुआ सारा आप लोग को, लेकिन बोर्ड एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप तैयारी करोगे तो फिर आपको इन ब्लूप्रिंट के अनुसार ही पढ़ना पड़ेगा। अगला हम लोग देखते हैं Civics का, जो कि है पॉलिटिकल साइंस। तो इसमें जो पहला चैप्टर आपका है पावर शेयरिंग, ये पढ़ना है, इससे टू मार्क्स का क्वेश्चन आएगा आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में। सेकंड चैप्टर है फेडरलिज्म, तो फेडरलिज्म से भी थ्री मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट चैप्टर आपका आता है जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट, तो इससे दो मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो आप लोग के लिए है वो है पॉलिटिकल पार्टीज, जिसमें से फाइव मार्क्स का सबसे ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। और चैप्टर फाइव है आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, जिसमें आपके थ्री मार्क्स के क्वेश्चन इससे पूछे जा रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आपका चैप्टर है इकोनॉमिक्स, सॉरी नेक्स्ट बुक है आपका इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में चैप्टर वन डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट से आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में चार मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। Sectors of the Indian economy, इससे आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में पाँच मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। मनी एंड क्रेडिट, इससे फिर फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर यही तीनों हो गया, क्योंकि इससे आपके ज़्यादा ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं। और देखा जाए ना तो इकोनॉमिक्स में आपके एग्जामिनेशन में ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन नहीं आएंगे, इससे आपके केवल फिफ्टीन मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे हैं। हिस्ट्री से ज़्यादा मार्क्स का, सबसे ज़्यादा मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है और Geography से आ रहा है, ठीक है। इसमें इकोनॉमिक्स में केवल फिफ्टीन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, जो कि आपने यहाँ पे देख ही लिया है कि डेवलपमेंट से पाँच, sectors of the Indian economy से पाँच और मनी एंड क्रेडिट से भी पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा। बाकी यहाँ पे जो globalisation and the Indian economy है, तो ये आपको पूरा फैक्टर नहीं, पूरा आपको नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ पढ़ना है कि ग्लोबलाइजेशन क्या होता है। तो ये तो खैर आपको पता भी होगा ग्लोबलाइजेशन क्या होता है। और आपको पढ़ना है कि factors that have enabled globalization, मतलब कौन से ऐसे फैक्टर्स है जो ग्लोबलाइजेशन को इनेबल करता है। तो बस ये आपको दो ही पढ़ना है। तो ये आपका सिर्फ एमसीक्यू के क्वेश्चंस की तैयारी करके भी आपका हो जाएगा, इसमें आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। तो मेनली आपको ये तीन चैप्टर्स पढ़ने हैं, ठीक है। बाकी अगला जो ये जो चैप्टर होगा, ठीक है, अगले वो सब आपका प्रोजेक्ट के लिए होगा, ये सब आपको कुछ भी और आगे नहीं पढ़ना है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। मतलब यहाँ तक जब factors that have enable globalization, ये एक टॉपिक है, यहाँ तक आपको पढ़ना है। इसके बाद वाला जो है वो आपका सिर्फ प्रोजेक्ट के लिए है, ठीक है। स्कूल में पढ़ाया जाएगा लेकिन एज ए प्रोजेक्ट क्वेश्चन उसमें से उसके बाद वाले टॉपिक से नहीं आएगा, ठीक है। और कंज्यूमर राइट्स तो ये खैर प्रोजेक्ट वर्क के लिए है, ये आपको पढ़ाया भी नहीं जाएगा हो सकता है। तो ये समझ में आ गया होगा, यानी कि आप यहाँ पे ओवरऑल वेटेज देख सकते हो कि हिस्ट्री से 23 मार्क्स का क्वेश्चन, पॉलिटिकल साइंस से यानी Civics से 15 मार्क्स का क्वेश्चन, Geography से 22 मार्क्स का क्वेश्चन और Economics से 15 मार्क्स का क्वेश्चन। अब यहाँ पे एक चीज़ और देखोगे कि इन 22 मार्क्स में से भी आपका इसमें से तीन मैप वाला क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो Geography और हिस्ट्री दोनों के ही मैप्स वाले क्वेश्चन हमने जो करवाए हुए हैं उसको कर लेना, वही आएगा, उससे आउट नहीं जाएगा, ठीक है। तो आपका यहाँ पे हमने कंप्लीट सिलेबस बता दिया है, साथ ही साथ ब्लूप्रिंट भी बता दिया है। तो चलो इससे अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी करो। आगे आने वाले वीडियोस में मैं आप लोग को और भी जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसके बारे में बताऊंगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और हाँ, नोट्स आपको लेना होगा तो डिस्क्रिप्शन पे हमारे ऐप का लिंक दिया हुआ, उसको इंस्टॉल कर लेना, आपको सभी सब्जेक्ट के नोट्स मिल जाएंगे। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, बाय बाय।